SL और Zee Group के चेर्मिन सुभाष चंद्रा से संरक्षत हिमगरी Zee University को सुप्रीम कोट ने नोटस जारी किया है हिमगरी Zee University के चात्रों ने सुप्रीम कोट में याचिका दाखिल कर याचिका पर धोखा धड़ी और फर्जी दिग्री देने का आरूप लगाया है सुप्रीम कोट ने नोटस जारी किया है सुप्रीम कोट ने हिमगरी Zee University, University के चांसलर, University के संरक्षक सुभाष चंद्रा, उत्राखंड सरकार, केंडर सरकार, UGC, Zee Learn Limited और Central Vigilance Commissioner को आठ हफतों में जवाब देने के लिए कहा है याचिका में आरूप लगाया गया है कि हिमगरी Zee University ने देश के हजारों चात्रों को बिना मानिता प्राप्त कोर्स में दाखला देकर धोका धड़ी की है याचिका के मताबिक UGC से मानिता नहीं होने के बावजूद BSC Animation के कोर्स में चात्रों को गलत जानकारी देकर दाखला दिया गया ये पेटिशन कुछ स्टूडन्स ने फाइल करी थी कि हमको इस तरह से चीट किया जा रहा है सारे कानून और रूल्स का उलंगन करके ये लोग एक कमर्शल पूरा ओपरेशन चला रहे हैं उस पर सुप्रीम कोर्ट ने यूनिवर्सिटी को स्टेट को यूजी सी को सुभाश चंद्रा को इन सब को नोटिस इशू किया है चात्रों का आरूप है कि नियम के मताबिख यूनिवर्सिटी दूसरे राज्यों में सेंटर्स या ब्रांचेज नहीं खोल सकती है लेकिन यूजी सी से बिना अनुमती लिए यूनिवर्सिटी ने देश के सत्रा राज्यों में अपने सेंटर्स खोल लिए जिसमें हजारों चात्र पढ़ाई कर रहे हैं चात्रों की मांग है कि हजारों चात्रों के करियर को बचाने के लिए हिमगरी जी युनिवरस्टी पर कारवाई होनी चाहिए UGC Regulations में भी ये लिखा है कि कोई भी युनिवरसिटी अगर स्टेट से बाहर कोई सेंटर बनाती है ये अपने में कैंपस से बाहर कोई सेंटर बनाती है और वहां से कुछ डिग्रीज वगरा इशू करती है तो उसको UGC की परमिशन लेनी पड़ेगी इन्होंने कोई परमिशन नहीं ली हिमगिरी जी युनिवरसिटी की शुरुवात साल 2005 में हुई थी जिसके पहले चांसलर, S.L. और जी गुरुप के चेर्मेन सुभाष चंद्रा को बनाया गया सुभाष चंद्रा अभी युनिवरसिटी के संड्रक्षक है, इससे पहले भी कई बार युनिवरसिटी पर चात्रों के साथ धोका दड़ी करने के आरोप लग चुके है युनिवर्सिटी के खिलाफ वहां के चात्र धर्ना परदर्शन करने से लेकर उत्राखंड के मुक्यमंत्री हरी शरावत तक से इंसाफ की गुहार लगा चुके है गुपाल कृष्ण, न्यूजवर्ण इंडिया, दिल्ली चात्रों के लगाए गए आरोप और सुप्रीम कोट के नोटिस पर हमने एक एमेल भेजा, ये एमेल भेजकर हिम गिरीजी उनिवर्सिटी और उसके संरक्षक सुभाज चंद्रा से हमने प्रतिक्रिया मांगी है, लेकिन अभी तक हमें कोई जवाब नहीं मिला है हम आपको बताते हैं हमने क्या-क्या सवाल किये, हमने पूछा कि युनिवर्सिटी ने बिना UGC से अनुमती लिए, उत्रा खंड के बाहर 17 राज्यों में सेंटर खोल लिए, क्या UGC से अनुमती लेना ज़रूरी नहीं समझा गया दूसरा सवाल जो हमने किया वो ये कि छात्रों का आरोप है कि उन्हें जो डिगरी दी जा रही है वो फर्जी है क्योंकि दूसरे राज्यों में कोर्स चलाने के लिए अनुमती नहीं ली गई तीसरा सवाल जो हमने किया चात्रो का आरोप है फर्जी डिग्री देकर उनिवर्सिटी ने देश के सेक्रो चात्रो का करियर बरबाद कर दिया है इसके लिए जिम्मेदार कौन है और चौथा सवाल जो हमने किया वो ये कि उनिवर्सिटी के फर्जी वाड़े के बारे में क्य युनिवर्स्टी के संरक्षक होने के नाते सुभाज चंद्रा की जिम्मेदारी नहीं बनती है तो ये तमाम सवाल हमने इमेल के जरीय पूछे है लेकिन अभी तक हमको इसका कोई भी जवाब नहीं मिला है